एक व्यक्ति जो कि अपने जीवन में काफ़ी सफल हो चुका था और एक दिन अपनी माँ के पास गया और बोला, माँ, आज कुछ भी मेरे पास है, मैं जिस सफलता की बुलंदियों को पा चुका हूँ वो सब आपके प्यार और ममता का ही then है। इसलिए माँ, मैं चाहता हूँ ने जो प्यार दिया है मैं उसका ऋण चुकाना चाहता हूँ। यह सुनकर माँ आश्चर्यचकित हो गई और बोली, नहीं बेटा, मुझे अपनी ममता और प्यार के बदले कुछ भी नहीं चाहिए। ये तो मेरा फ़र्ज था जो मैं अपनी संतान के लिए किया। लेकिन वह व्यक्ति बार बार जिद करने लगा, नहीं माँ, मैं आपके प्यार और ममता के बदले कुछ देना चाहता हूँ। माँ, आप मांगो तो सही। तो बार बार जिद करने के बाद माँ बोली, ठीक है, क्या तुम मेरे साथ जैसे बचपन में सोते थे वैसे सो सकते हो क्या? यह बात सुनकर वह व्यक्ति बोला, बस इतनी सी बात है तो ज़रूर मैं अपनी माँ के पास आज रात सोऊंगा। और जैसे ही रात में वह व्यक्ति अपने माँ के पास सो गया, माँ उठकर एक मग पानी ले आती है और जहाँ अपनी सोई थी उस तरफ से पानी डाल देती है, जिससे धीरे धीरे वह पानी उस व्यक्ति की तरफ भी चला गया और फिर नमी से वह व्यक्ति परेशानी महसूस करने लगा और दूसरी तरफ खिसक गया। तो फिर माँ ने और पानी डाल दिया, जिससे उधर भी नमी महसूस हुआ तो वह तुरंत उठ गया और अपनी माँ के हाथ में मग देखकर गुस्से से बोला, आप क्या कर रही हो माँ, मुझे सोने क्यों नहीं देती हो? आप मुझे गीली बिस्तर पर भला कैसे सुला सकती हो? तो वह माँ बोली, बेटा, जब तुम बचपन में मेरे साथ सोते थे तो ऐसे ही तुम भी बिस्तर गीली कर देते थे और फिर मैं दूसरी तरफ तुम्हें करके खुद गीले स्थान पर सो जाती थी। तुम तो मेरे प्यार और ममता का कर्ज चुकाना चाहते हो जो मैंने तुम्हारे लिए किया था। क्या तुम मेरे लिए थोड़ा सा भी केवल एक रात के लिए गीले में सो नहीं सकते हो? यदि तुम ऐसा कर सकते हो तो मैं समझ जाऊंगी कि तुमने मेरे ममता का कर्ज चुका दिया है। माँ की बातें सुनकर अब उस व्यक्ति की आंखें खुल गई थीं। उसे अब समझ आ चुका था कि जो माँ अपने न जाने कितनी रातों को मेरी खुशी के लिए ऐसे ही गुजार दिए हैं, भला उस माँ का कर्ज कैसे चुकता किया जा सकता है। अब वह किए पर शर्मिंदा था। दोस्तों, maa की ममता का कर्ज कभी भी हम चुका नहीं सकते। कहानी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद। Bye bye.